आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
छात्रों की सहायता करना अत्या अत्यावश्यक है कि उसका मन वैज्ञानिक, स्पष्ट और निश्चित और सूक्ष्मता से सोचने वाला तथा उसके साथ ही मन की गहराइयों को अनावृत करने वाला हो। क्या छात्रों को इस प्रकार शिक्षित करना संभव है कि वह सभी लेवलों पर, लेवलों के परे जो कर सकें, उस तथा उस वस्तु का पता लगा सकें जिसका अनुभव कर सकें, उसको जिसका मन नहीं माप मापा जा सकता, जो किसी वस्तु में नहीं लिखा है। यदि इस प्रकार के इस एक विद्यालय में ऐसी शिक्षा संभव हो संभव हो सके तो वह अनूठी होगी। आप सभी यह देखन, यह देखा, देखना चाहिए कि जिस इस प्रकार के विद्यालय का निर्माण कितना मूल्यवान होगा। केवल नृत्य, संगीत, गणित और दूसरों पाठों पर ध्यान देना समझ जीवन नहीं है। शांत बैठना, अपने अपने को देखना, सूक्ष्म दृष्टि प्राप्त करना, अवलोकन करना ही जीवन का अंग है। विचार कर, विचार कैसे किया जाए, किस पर किया जाए तथा आप विचार क्यों कर रहे हो, इसको देखना भी अति आवश्यक है, ठीक है। अब इस गद्यांश के हिसाब से हमें पता है कि जीवन का सबसे महत्वपूर्ण अंग हमें क्या दिया हुआ है, ठीक है। हमें दिया विकल्प एक केवल पाठ्य पुस्तक, विकल्प बी स्वयं को जानना, विकल्प डी, विकल्प सी केवल नृत्य करना, विकल्प डी केवल संगीत करना। तो लेखक इस गद्यांश के अनुसार बोल, कहता कहना चाहता है, लेखक इस गद्यांश के अनुसार बोलना चाहता है, लेखक अनुसार लेखक अनुसार जीवन जीवन का सबसे, जीवन का सबसे महत्वपूर्ण अंग महत्वपूर्ण अंग महत्वपूर्ण अंग बताना कौन सा है, ठीक है, गद्यांश के हिसाब से। हमें गद्यांश में केवल पाठ्य पुस्तक के लिए ये तो हमें बताता नहीं है, गलत है, क्योंकि उसने बोला केवल नृत्य, संगीत, गणित, दूसरे पाठ्य पुस्तक पर ध्यान देना समस्त जीवन नहीं है, तो जीवन के लिए महत्वपूर्ण अंग तो है नहीं, ये गलत हो जाएगा। स्वयं को जानना ये हो जाएगा। विकल्प सी केवल नृत्य, ये गलत हो जाएगा। विकल्प डी संगीत, इसके लिए मना कर रहा है। तो हमारा वो गद्यांश क्या कहना चाह रहा है, वो वो कहना चाह रहा है स्वयं को जानना, स्वयं को जानना हमारे जीवन का महत्वपूर्ण अंग है, जानना। और ये हमारे कौन से विकल्प में दिया है, विकल्प बी। यही हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा गद्यांश के अनुसार। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या Whatsapp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।